कान खोल के सुन लो जी, मुझे दस दिन के अंदर अंदर कालू की दूसरी शादी करनी है बस।
अरे धनकोरी, दस दिन क्यों, पांच दिन में ढोल बजा देंगे, मगर उस गुलाबों का क्या करेंगे?
करना क्या है, पड़ी रहेगी उस टूटी हुई झोपड़ी में अपनी दोनों लड़कियों के साथ। हरामजादी कलमुई, अब तू यहाँ क्या लेने आई है? तेरी रोटियां तो मैंने झोपड़ी में पहुंचा दी थी। निकल जा मेरी नजरों से, मैं तेरी शक्ल भी मनहूस शक्ल नहीं देखना चाहती। हम्म।
सासू माँ, मुझे थोड़े पैसे दे दो।
क्या करेगी, क्या करेगी तू पैसों का, हैं?
सासू माँ, गुड़िया को ना बहुत तेज बुखार है, उससे दूध भी नहीं पिया जा रहा।
तो मैं क्या करूं, क्या करूं मैं?
आप थोड़े से पैसे दे दो बस, मैं ना गुड़िया को डॉक्टर को दिखा के आऊंगी।
क्यों, पैसे पेड़ों पे लगते हैं क्या जो झट से तोड़ के तुझे दे दूं?
माँ जी ऐसा ना बोलो, अगर गुड़िया को डॉक्टर के पास लेके ना गए ना तो गुड़िया मर जाएगी। आखिर वो भी तो आपकी पोती है ना।
मरती है तो मरे, मुझे उस बात से कोई मतलब नहीं। और सुन, खबरदार जो तूने उन लड़कियों को मेरी पोती कहा। और आप क्या फिल्म देख रहे हो बैठे बैठे, हैं? ये लो दो हजार रुपए, काजू, बादाम, बर्फी, रसगुल्ले और है ना थोड़े नमकीन भी ले आना ठंडे के साथ। जाओ अब, मेहमान आने वाले हैं।
जाता हूँ जी, जाता हूँ, अभी लेकर आया।
माँ जी कुछ पैसे आप मुझे भी दे दो।
कान खोल के सुन ले, पैसे तो मैं तुझे दूंगी नहीं। तेरी लड़की मरती है तो सौ बार मरे। अब तू फूट ले यहां से, मेहमान आने वाले हैं मेरे कालू को देखने के लिए, लड़की वाले आ रहे हैं।
कालू को देखने? मैं कुछ समझी नहीं माँ जी।
मैं समझाती हूँ तुझे, तू तो हमें सिर्फ लड़कियां दे सकती है, लड़कियां। एक भी लड़का तूने पैदा करके नहीं दिया, और लड़कियों से हमारा वंश चलने वाला नहीं है। इसलिए मैं मेरे कालू की दूसरी शादी करूंगी। और सुन, आज आ रहे हैं लड़की वाले मेरे कालू को देखने।
सासू माँ, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती। अगर मुझे लड़कियां पैदा हो रही है तो इसमें मेरा क्या कसूर? लड़कियां तो भगवान की देन है। और वैसे भी आज के जमाने में लड़कियां लड़कों से कम थोड़ी ना है।
मुझसे जुबान लड़ाती है तुम मुझसे, रुक मैं करती हूँ तुझे सीधा।
अरे धनकोरी, बंद कर इसे पीटना, लड़की वाले आ गए हैं।
राम राम जी।
राम राम जी, राम राम, आओ बैठो। चल बेटी, अब तू अपने घर जा और आटा चावल मैं बाद में तेरे घर पहुंचा दूंगी। और सुन, ये सौ रुपए ले जा पत्ती चाय के लिए, ठीक है?
ये कौन है जी और ये रो क्यों रही है?
क्या बताऊं जी, बहुत दुखियारी औरत है ये। कुछ दिन पहले इसके पति का देहांत हो चुका है, दो लड़कियां हैं बेचारी की। अब और कोई तो इसकी मदद करता नहीं, मैं इसकी मदद कर देती हूं बस।
आप तो बहुत दयालु हैं जी। भला इस जमाने में कौन किसकी मदद करता है, मगर इसकी मांग में तो संदूर है।
मैं बताती हूँ जी आपको कि सच क्या है।
चुप!
बोलने दो जी इसे। बोल बेटी, क्या बोलना चाहती है तू?
जी मैं इनकी,
भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा, कर लो भलाई। आप बैठे बैठे क्या देख रहे हो, इसे बाहर निकालो।
छोड़ो मुझे।
तूने मुझे थप्पड़ मारा, मुझ पे हाथ उठाया तूने।
ये तूने क्या किया बेटी?
अंकल जी, ये सब तो मुझे पहले ही कर देना चाहिए था, वरना मुझे आज ये दिन ना देखने पड़ते। आपको पता है मैं इनकी बहू हूँ, बहू, और जिस लड़के को आप देखने आए हैं ना वो मेरा पति है और हमारी दो बेटियां हैं। मुझे लड़का नहीं हुआ ना, और मेरी सास कहती है कि लड़कों से वंश चलता है।
वाह बेटी वाह, तूने तो मेरी बेटी की जिंदगी बर्बाद होने से बचा ली और अब ये झूठे लोग जाएंगे जेल में। मैं अभी पुलिस को फोन करता हूं।
बेटी मुझे माफ कर दे बेटी, मैंने तुझ पे बहुत अत्याचार किए, बहुत नीच हूँ बेटी मैं, मैंने अपनी फूल जैसी पोतियों पे अत्याचार किए बेटी। भाइयों और बहनों, हमारा इस वीडियो के माध्यम से आपको यही अनुरोध है कि भ्रूण हत्या महापाप है, एक अपराध है, क्योंकि जिनके घर में बेटियां नहीं होती वो घर नरक के समान होता है। और आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि बेटी नहीं बचाओगे तो बहू कहाँ से लाओगे, इसलिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ।
यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक जरूर करें।
कमेंट भी करिएगा।
शेयर भी कीजिएगा।
और भाइयों हमारे चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करियो।